नमस्ते मैं राजविंदर और आज हम बात करेंगे चेकिंग OCD के बारे में चेकिंग OCD जैसे की दूसरी OCDs भी होती है उसमें होते हैं Intrusive Thoughts, Unwanted Repetitive Thoughts वो विचार जो आपके दिमाग में आते रहते हैं जब आपको नहीं चाहिए तो भी उन Thoughts से होती है Anxiety और Anxiety को दवाने के लिए आप करते हैं Compression तो यह है OCD की cycle चेकिंग OCD में इनसान को यह विचार आते हैं कि अगर वो कोई चेकिंग रिचूल या चेकिंग मैथर्ड ना करें तो उनके साथ या उनके परिवार वालों के साथ कुछ बुरा हो जाएगा या बुरा हो चुका है जैसे religious checking OCD में लोग सोचते हैं कि अगर मैं इतनी बार भगवान का नाम ना लू या मैं भगवान को इतनी बार टच ना करूंगी फोटो को तो उनको यह विचाराने लगते कि मेरी फैमिली वालों को या मुझे कुछ खराब हो जाएगा जैसे मनत वाला उनको होता है कि मन में कुछ आया तो वह मनत हो गई और उसे करना ही पड़ेगा कि दिमाग में आ गया कि हजार बार भगवान का नाम लो तो वह करना ही पड़ेगा और उसकी वरे से होती है एंग्जाइटी और उसको दबाने के लिए वो लो करते हैं जैसे मेडिकल हेल्थ ओसीडी वालों को दिमाग में यह विचार आता रहता है कि क्या मुझे कैंसर हो गया है क्या मुझे एड्ज हो गया है और वो घंटों बैटके गूगल पर चेक करते रहते हैं दूसरों से प उपर से चले गया हिए उनको ऐसे चले उस क्यूंक के वाफस लेट के खालाओ देखने के लिए कि को आखीडेंट तो नहीं आया हो इकलिया है तो उनको यह इंट्रूजाइव ठाए इसके बार भार चेकर करना कि स्टोब बंद कि नहीं तो यह सब विचार करते हैं इस 본rict में पर तो दिन पहले जब बात करी तो गलती से उन्हें किसी को गाली दे ली तो चेक करने लगते हैं कि क्या मैंने काली की थी क्या रहुता हुआ था इसके बाद mistake OCD भी होती है checking में ही कि उनको लगता है कि मैंने कुछ जो लिखा था या मैंने जो email लिखा या अपने बॉस को बार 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 तस तस पंदरा पंदरा बार चेक करते हैं कि उसमें कोई गलती तो नहीं है और जब भेज भी देते हैं तब उनको लगता है कि आ मैंने आपने society के बाहर wall में बहुत बड़ी ऐसे गाली लिखती है तो बार बार चेक करते हैं कि गाली तो नहीं लिखी तो यह थे checking obsessive thoughts इन thoughts की वाज़े से होती है anxiety और anxiety को दवाने के लिए करते हैं compulsion जातर एक तो checking compulsion करते हैं बार बार चेक करना सेकिंड है mental ritual टाइप्स या वो करते हैं कि for example counting करने लगते हैं या तो अपने आप से ही mental review करने लगते हैं कि मैंने उस टाइं क्या किया था मैंने किसी को गाली तो नहीं दी मैंने कोई mistake तो नहीं करी तो वो अपने mentally अपने आ religious society है जो को भगवान को देखके 100-100 बार भगवान का नाम लेने का उनको वो मन करता है तो फिर वो पंदिर ही जाना बंद कर देते हैं तो avoidance हो जाता है लोगों से वो reassurance मांगते हैं कि मैंने कोई गलती तो नहीं करी यह email मैंने भेजा था वो सही था ना तो बार बार वो anxiety को दबाने के लिए है अगर मुझे anxiety होती है तो उसके बाद में क्या कर रहा हूं क्या मैं उसे दबाने के लिए कुछ कर रहा हूं वही आपका साराई medicine जैसे प्रोजाक और पैक्सिल हो गई जोलॉफ्ट हो गई यह सारी medicines और उसके बाद आप थेरपी आपको करना चाहिए में जो लॉंग टर्म में जो ठीक करेगा वो थेरपी करेगा ERP therapy, exposure response prevention, ACT therapy, acceptance and commitment therapy और साथ में CBT का जो belief disputing है अब अपने belief भी चेंज करने होंगे यह तीनों का combination हमें कर रहा होगा तब ही आपकी OCD मैनेज होगी तो यह थी चकिंग OCD के बारे में चकिंग OCD को मैनेज किया जा सकता है यह बाकी OCD की तरह ही मैनेज होती है चाहे कोई भी आपको OCD हो सबका जो इलाज है एक ही है ERP at belief change और साथ मेडिसन अगर आप यह anxiety बहुत जादा है तो thank you for watching my video आपको कोई भी अगर query है तो आप मुझसे पूछ सकते है comment section पे या मेरे instagram और facebook पे भी मुझे message कर सकते है बैज जरूर आंसर दूँगा और life में चाहे कितनी भी इश्यू हो problem हो keep fighting हुए है